षोडशः पाठः। ग्रामे मेलापकः। कुमार, ये कितनी उंगली है? एक। और अब तीन। सही कहा। ये शब्द संख्यावाची शब्द होते हैं, यानी कि जो संख्या बताते हैं। तो आओ मेले के दृश्य की सहायता से संस्कृत में गिनती सीखते हैं। संख्या बताने के लिए हम गिनती का प्रयोग करते हैं। एक, एकः बालः मेलापकं द्रष्टुम् अगच्छत्। द्वि, द्वौ बालौ अपि तेन सह अगच्छताम्। त्रि, त्रयः जनाः मार्गे अमिलन्। चतुर्, चतुरः स्त्रियः अपि मेलापकं द्रष्टुम् अगच्छन्। पञ्च, पञ्चयानेषु ते आरूढाः। षट्, षट्कोशे मेलापकः आसीत्। सप्त, सप्त सरोवराः तत्र आसन्। अष्ट, अष्ट शिबिराणि मेलापके स्थितानि। नव, नव नलकूपाः अत्र पेयजलं ददाति। दश, दश साधवः यज्ञं कुर्वन्ति। एकादश, एकादश क्रीडनकम् आपणानि सन्ति। द्वादश, द्वादश दोलाः तीव्रं भ्रमन्ति। त्रयोदश, त्रयोदश मिष्ठान्नापणानि सन्ति। चतुर्दश, चतुर्दश मिष्ठान्नानि अत्र रचयन्ति। पञ्चदश, पञ्चदश सैनिकाः अत्र रक्षन्ति। षोडश, षोडश अश्वाः अत्र तिष्ठन्ति। सप्तदश, सप्तदश गजाः सर्वान् नमन्ति। अष्टादश, अष्टादश बालिकाः पुष्पाणि गृह्णन्ति। नवदश, नवदश वानराः कूर्दन्ति। एकोनविंशतिः, विंशतिः, विंशतिः जनाः करतलध्वनिं कुर्वन्ति। पाठ सारः। इस पाठ में ग्रामीण मेले के माध्यम से 20 तक की संख्याओं का परिचय कराया गया है। व्याकरणम। एकः के रूप केवल एक वचन में तीनों लिंगों में अलग-अलग चलते हैं। द्वि के रूप केवल द्विवचन में तीनों लिंगों में अलग-अलग चलते हैं। त्रि से चतुर के रूप केवल बहुवचन में और तीनों लिंगों में अलग-अलग चलते हैं। पंच से नवदश के रूप केवल बहुवचन में और तीनों लिंगों में एक समान चलते हैं। विशंति के रूप मति के समान केवल एक वचन में चलते हैं।